Hello everyone and welcome to my YouTube channel judgements in criminal law. मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त amit kashyap। आज का यह वीडियो उन लॉ स्टूडेंट्स के लिए है जो ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं। ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन के संबंध में इस समय दो अपडेट्स हैं। जो भी viewers all India bar examination के संबंध में नहीं जानते हैं वह मेरा पिछला वीडियो देख सकते हैं जो ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन से रिलेटेड है। उस वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है और एंड स्क्रीन पर भी लगा दिया है। आप चाहें तो मेरा वह वीडियो देख सकते हैं और ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन के संबंध में पूरी जानकारी भी ले सकते हैं। फ्रेंड्स, पहला अपडेट यह है कि ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन एक ओपन बुक एग्जाम था और स्टूडेंट्स अपने साथ study material, books, self notes वगैरह ले जाया करते थे एग्जामिनेशन हॉल में और ज़रूरत पड़ने पर उन स्टडी मटेरियल्स की हेल्प भी लिया करते थे। लेकिन अब एक नोटिफिकेशन जारी करते हुए बार काउंसिल ऑफ इंडिया ने छात्रों को सूचित किया है कि अब एग्जामिनेशन हॉल में वह किसी भी तरह का स्टडी मटेरियल नहीं ले जा पाएंगे, सिर्फ बेयर एक्ट्स ले जाने की इजाज़त होगी। जी हाँ, सिर्फ बेयर एक्ट्स स्टूडेंट्स अब एग्जामिनेशन हॉल में ले जा सकते हैं। किसी भी तरह का book, text book, study material, self note या कमेंट्री ऑन लॉ अब प्रतिबंधित रहेगा। सिर्फ बेयर एक्ट्स की मदद स्टूडेंट्स एग्जामिनेशन के दौरान ले सकते हैं। यह नियम जो है वह sixteenth AIBE that is scheduled on twenty first of March से लागू हो जाएगी। दूसरा इंफॉर्मेशन यह है कि जैसा कि आप जानते हैं कि लॉ करने के बाद अब स्टूडेंट्स को स्टेट बार काउंसिल में इनरोलमेंट कराना होता है। इनरोलमेंट के बाद स्टूडेंट्स को प्रोविजनल सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस दिया जाता है, यानी कि उन्हें अदालत में प्रैक्टिस करने की इजाज़त तो मिलती है, लेकिन वह सिर्फ दो साल के लिए through provisional certificate of practice. दो साल के अंदर उनको उस सर्टिफिकेट को परमानेंट कराना पड़ता है बाय क्लियरिंग AIBE exam. अगर वह दो साल के अंदर AIBE exam clear नहीं कर पाते हैं तो फिर उनका जो प्रोविजनल सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस है वह सस्पेंडेड स्थिति में चल जाता है तब तक के लिए जब तक कि वह आगे आने वाले किसी AIBE exam को क्लियर नहीं कर देते हैं। एक बार वह उस एग्जाम को क्लियर कर देंगे तो फिर उनका जो सस्पेंडेड सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस है वो रीएक्टिवेट हो जाता है और परमानेंट भी हो जाता है। तो इनरोलमेंट के बाद जो प्रैक्टिस करने का दो साल का समय एक एडवोकेट को दिया गया है और उसी दौरान उसे AIBE exam clear करना पड़ता है, नहीं तो उसका सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस जो है वह सस्पेंडेड स्थिति में चला जाता है। तो बार काउंसिल ऑफ इंडिया ने एक नोटिफिकेशन के द्वारा यह सूचित किया है कि कोविड के चलते 24 मार्च 2020 से 31 मार्च 2021 तक का जो पीरियड है वह उस दो साल में काउंट नहीं होगा। यानी कि यह एक खुशखबरी है उन स्टूडेंट्स के लिए जिन्होंने लॉकडाउन के पहले रजिस्ट्रेशन कराया था या एक साल पहले रजिस्ट्रेशन कराया था या अभी कुछ दो तीन महीनों पहले रजिस्ट्रेशन कराया है, तो उन सारे स्टूडेंट्स के लिए यह खुशखबरी है कि यह 24 मार्च 2020 से 31 मार्च 2021 तक का जो पीरियड है वह उस दो साल में काउंट नहीं होगा। बार काउंसिल ऑफ इंडिया ने इस पीरियड को उस दो साल में से एग्जेम्प्ट कर दिया है। हालांकि इस संबंध में बहुत सारे केसेस भी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट समेत वेरियस हाई कोर्ट्स में पेंडिंग थे जहां पर यह मसला अटका हुआ था, लेकिन BCI ने इस सारे इशू को रिजॉल्व करते हुए इस पीरियड को उस दो साल में से एग्जेम्प्ट कर दिया है। तो यह एक बहुत ही राहत की बात है लॉ स्टूडेंट्स के लिए जो AIBE का एग्ज़ाम देने की तैयारी कर रहे हैं या दे रहे हैं। आशा करता हूं मेरा ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। Thanks for watching.